आप जानते हैं कि नैनीताल के अलावा दिल्ली में भी नीम करोली बाबा का एक अधभुद आश्रम है। इसे बिल्डा हनुमान मंदर के नाम से भी जाना जाता है। ये मंदर और आश्रम भक्तों के लिए एक चमतकारी और अध्यात्मिक्स थल है। आईए इस वीडियो में जानते हैं इस मंदर और आश्रम का इतिहास, इसकी विशेश्टाए और यहां कैसे पहुचें। इस मंदर का स्री जुगल किशोर बिल्डा जी के दार द्वारा, निर्मानकारी है हुआ, महाराजी सन 1961 में 1961 में आपके जिस्तान पर आए, यह जगेपूरी जंगल वंशेत्र था, अभी मैं तिवारी जी को बोलूँगा अंदर से दर्शन कराएं। जाए एक गोला कार बना हुआ है, महाराजी जी ने सन 1961 के अंदर हाँ पर बोला कि खुदाई करो, जब वहाँ खुदाई हुई, तो छोटे सरूप वाले हनुमान जी के अभी हम आपको दर्शन कराएंगे, वो यहीं से ब्रगट किये थे, सन 1961 के अंदर, चार दिसंबर 1965 को सर्थकाली घ्रह मंतरी श्री गुल्जारी लाल नंदाजी के दोड़ा इस मंतरी कर सिल्यान नियास हुआ, सासरी जी ने इसका उटगाटन किया, और यह पूरा जो मंतर आप देख रहे हैं, यह श्री जुकर किशोर बिल्डाजी ने बनुमाने के बाद मे हमारे पुझे पिताश्री श्री नायर बाबाबाजी को अम्रफित कर दिया, पुझे पिताश्री ने यहाँ पर सेवा करी, अब 1977 से 1977 से हन्मान जी के महलाची से और पुझे पिताश्री की किपार से हम यहाँ पर सेवा कर रहे हैं, तो इस पूरा मंदी परिशत अभी हम चा का पार्ट होता है उसके बाद में बंडारा परशाद की विवस्था रहती है मंदिर का समय प्राते कालगा आठ से बारा और साम को चार से साड़े आठ का है सभी वक्तों से निवेदन है समय पर आए और हन्मान जी का महराजी का आशिवादी लोकेशन क्या है यह यह श्री हन् दिल्ली से अभिशेक तिवारी की रिपोर्ट